की जय, सतगुरु महाराज की जय, सर्व सुंदर साथ की जय। प्रथम लागो दो चरण को, धनिये न छुड़ायो किन। लाख तले लालड़ियाँ, मेरे जीव के ही जीवन। इन पाँव तले पड़ी रहूँ, धनी नजर खोलो बातों। पल ना वालो निरखो नेत्रे, मेरे जीव के ही जीवन, मेरे जीव के ही जीवन। प्रणाम जी, सब सुंदर साथ को प्रणाम जी। कल हमने रंग महल की नौ भोम दसवीं आकाशी की कौन कौन सी भोम की शोभा हमने देखी। पहली भोम रसोई की हवेली और मूल मिलावा, दूसरी भोम भुलबनी की शोभा, तीसरी भोम पड़साल, तीजी भोम की जो पड़साल, यानी कि यहाँ पे इस पड़साल पे सबसे ज्यादा टाइम श्री राजी महाराज यहाँ पे रहते हैं। यहाँ सबसे ज्यादा टाइम हम सब सुंदर साथ सबसे ज्यादा टाइम यहाँ पे व्यतीत करते हैं। तो अब हमने चलना है चौथी भोम निरत की। चौथी भोम की चौथी चौरस हवेली में निरत की जो शोभा आई है, निरत की हवेली की, उस शोभा को हम समझेंगे। तो हमने सबसे पहले आगे की शोभा को समझा, जिसमें ये दस मंदिर का जो एक हांस की शोभा है। पहली भूमि में भी सबसे पहले यहाँ पे सीढ़ियों के मंदिर से यहाँ पे आए, फिर इधर सामने दूसरी भूमि की शोभा के झरोखे, ये धाम दरवाजे के ऊपर ये झरोखों की शोभा को देखा, जाली द्वार, दो द्वार बड़े और जाली द्वारों की शोभा को देखा, इन बड़े झरोखों की शोभा को। फिर तीसरी भूमि की ये दस मंदिर का जो ये बड़ा झरोखा है, जो एक छत पूरी एक हो गई, यहाँ तक सब अलग अलग झरोखे ये दो जा रहे थे, तीसरी भूमि में एक हो जाते हैं। अब चलते हैं हम चौथी भूमि में, इस जगह इस मंजिल पे यहाँ पे जाना है। इसके लिए दूसरा नक्शा में देखते हैं।
हमने सीढ़ियों वाले मंदिर से चलना है। सब सुंदर साथ को पता है कि हम तीसरी भोम से चौथी भोम आ रहे हैं। तीसरी भोम में सीढ़ियों वाले मंदिर से ऊपर चलना है। तो तीसरी भोम, मान लो ये अज्यूम करो ये तीसरी भोम है, तो सीढ़ियों वाला मंदिर सब जगह सेम उसी जगह पे आएगा। कहाँ पे आता है सीढ़ियों वाला भोम, सीढ़ियों वाला मंदिर? एक सुंदर साथ फटाफट जवाब देंगे कि सीढ़ियों वाला मंदिर कौन सी हवेली में है, जो पहली में भी भोम में भी है, दूसरी भोम में भी, तीसरी भोम में और चौथी भोम में हम पहुँच गए हैं। तीसरी भोम की अभी हम लीला भी सुनेंगे, अभी एक सुंदर साथ के द्वारा क्या क्या होता है उसको दोबारा से रिवाइज भी करेंगे अभी चौथी का करके। तो तीसरी भोम की, हाँ जी बोलो सुंदर साथ।
प्रणाम सुंदर साथ जी, रसोई की हवेली में है जी। लिफ्ट पूछ रहे हैं ना, सीढ़ियों का मंदिर।
हाँ जी, कहाँ पे है?
रसोई की हवेली में पहली हवेली जो आती है चौरस हवेली, पहली।
पहली चौरस हवेली, चौथी भोम की कौन सी दिशा में?
हाँ जी, पहली चौरस। हाँ जी, हाँ जी, उत्तर दिशा में।
उत्तर दिशा में। अब यहाँ से हम तीसरी भोम से चौथी भोम हम पहुँच गए, यानी कि तीसरी भोम के लिफ्ट वाले में बैठे तो हम चौथी में यहाँ पे ये बैठे हैं।
हाँ जी।
ये रहा उत्तर का हमारा सीढ़ी वाला मंदिर। अब सेम वैसी ही जैसी तीसरी भोम में नीचे हमारा आई थी हवेली, तो चौथी भोम में भी सीधे ऊपर वैसी ही चौरस हवेली, पहली पहली चौरस हवेली। अब यहाँ पे हम पहुँच गए। अब हमें कहाँ आना है? सबसे पहले सामने की शोभा हम देखेंगे, यानी कि जो दस मंदिर का एक जो हांस आता है उसकी शोभा को समझते हैं कि यहाँ कोई फर्क तो नहीं आया, नीचे ऊपर वाली सब भूमों से कुछ डिफरेंस तो नहीं आया ना। उस शोभा को हम देखने के लिए यहाँ पे हम पहुँच गए सब मिलके। अब मुझे यहाँ आना है तो मैं बाहर निकलूँगी कि अंदर आऊँगी? सुंदर साथ फटाफट जवाब देंगे। मुझे यहाँ से बाहर निकलना पड़ेगा कि अंदर आना पड़ेगा यहाँ पहुँचने के लिए? दो, हमें हर तरह से निकलना, चलना, घूमना फिरना सब जगह से आना चाहिए। जैसे हमें अपने घर में आता है कि हम इस सीढ़ी से चढ़ेंगे तो यहाँ पहुँच जाएँगे, उधर से चढ़ेंगे तो यहाँ पहुँच जाएँगे। हाँ जी राम जी।
प्रणाम जी। अ, अंदर आके दक्षिण दिशा में आके दरवाजे के सामने फिर पूर्व दिशा में आगे आएँगे तो अट्ठाईस स्तंभ के चौक की शोभा आ जाएगी।
अच्छा श्रुति, हम बाहर से भी तो आ सकते हैं?
हाँ जी, बाहर से अगर बाहर जाएँगे उत्तर दिशा में तो वो गली जो दो थंब और तीन गलियों की शोभा है त्रिपोलिया की, उसमें से गली में से आके और फिर दक्षिण दिशा में मुड़ के और फिर अट्ठाईस थंब के चौक पे।
आपको दोनों रास्ते बताने हैं, मीन्स खाली हम अंदर से नहीं आ सकते, रास्ते तो सब जगह खुले हैं ना।
हाँ जी।
मुझे मैं कहीं से भी आऊं, मुझे पहुंचना यहाँ पे है, मैं कहीं से भी घूम के आऊं, मुझे हर रास्ता मेरे घर का पता होना चाहिए कि ये भी गली है मेरे पास।
हाँ जी।
जैसे हमने मूल मिलावे में देखा था, मैं इधर अंदर से जा रही थी तो मुझे बाहर से भी इजी लग रहा है जाना, तो मैं बाहर से भी जा सकती हूँ। तो हर तरह से यहाँ सीढ़ी वाले मंदिर में मैं अंदर घूम के आऊंगी तो मुझे ये चौरस हवेली का दरवाजा पार करना पड़ेगा, और यदि मैं बाहर आ जाती हूँ तो दो थंबों की हर तीन गली में से यहाँ पे आओ और अपना मुख दक्षिण की तरफ करके इस गली पे आ जाओ, या सीधा हम अट्ठाईस थंब के चौक पे आ जाओ। मेन तो मकसद हमारा क्या है, यहाँ पहुंचने से है ना, हम कहीं से भी आ सकते हैं।
हाँ जी।
अब ये हम चौथी भोम में है, तो चौथी भोम में जहां नीचे अट्ठाईस थंब का चौक है, सेम उसके ऊपर अट्ठाईस थंब का चौक, ठीक है। और जहां मंदिरों की दो हारे हैं वैसे ही सब ऊपर भी वैसे ही चल रही हैं, सेम वैसे। अब मैं यहाँ से चल के मैंने क्या देखा, बाहर से आ रही हूँ, अंदर से आ रही हूँ, तो मुझे क्या दिखेगा, चौरस हवेली के मंदिर और ये पूरब का दरवाजे। दोनों दरवाजे से बाहर निकली तो मुझे क्या दिखा, दो चबूतरे भी दिख रहे हैं, क्योंकि हवेली के बाहर दो चबूतरे भी होते हैं और दस मेहराबे भी नजर आ रही हैं ऊपर। शोभा सब देखते हुए अट्ठाईस स्तंभ के चौक पे आ गई। अट्ठाईस स्तंभ के चौक को पार करके फिर एक गली को पार किया। अब एक सुंदर साथ मुझे बताएंगे कि तीसरी भोम में यहाँ गली पे क्या आया है। कल हमने समझा है यहाँ पे तीसरी भोम में इस गली पे क्या शोभा आई है। जो सुंदर साथ, सब सुंदर साथ कुछ ना कुछ जवाब दिया करो, चाहे गलत बोले चाहे सही। ये नहीं कि रोज एक ही सुंदर साथ सब वही जवाब दे रहे हैं। हर सुंदर साथ कोशिश करो कि ये गली जो आई है, जो ऊपर है, तो नीचे क्या आया है तीसरी भूमि में, उस जगह पे क्या शोभा आई है।
अमिता बेन अनम्यूट कीजिए और वीडियो ऑन कीजिए।
वीडियो जरूर ऑन करो।
वहां पर बाल भोग होता है।
आ, कैमरा ऑन है ना उनका, सोनू?
चबूतरे के वहां बाल भोग होता है।
यहाँ पे इस गली पे क्या बनेगा,
हाँ जी।
हाँ, यहाँ पर
पहले आप ये सोचो, अट्ठाईस स्तंभ के चौक पे हूँ तो यहाँ क्या बनेगा?
हाँ, चौक को पार करेंगे तो वहां पर जो गली है वहां पर ऊपर में ती, तीसरी भो में वहां पर बाल भोग की लीला होती है।
हम्म।
और उसके बाजू में देहलान, वो हाँ,
बाल भोग मतलब गली में ही है, गली में ही है कि कुछ बनता है इसके ऊपर?
इसके ऊपर चौक बनता है।
हाँ, कितनी कितनी सीढ़ी चढ़ के क्या बनेगा?
हाँ, तीन सीढ़ी चढ़ के ऊपर आएँगे।
यस यस, हाँ जी, हाँ जी, यही सुनना था।
हाँ, एक चौक बनेगा जिसपे बाल भोग होता है, फिर दहलान, फिर पड़साल।
चबूतरा, बिल्कुल, हाँ जी, पड़साल, बिल्कुल सही। हाँ, बस आप ये बोलो कि मैं ऊपर यहाँ पे आई तो तीन सीढ़ी ऊपर चढ़ के मैं चबूतरे पे आ गई।
हाँ, चढ़ के आई।
फिर चबूतरे पे आई तो मैं, ये चबूतरा कितना बड़ा है, कितना बड़ा है? चार मंदिर।
दस मंदिर का चौड़ा।
नहीं, ये वाला चबूतरा चार मंदिर।
हाँ, चार चार मंदिर।
वो कैसे चार मंदिर लिए?
अच्छा।
उसमें दो मंदिर की ये जो हमारा धाम दरवाजा था, और एक मंदिर इसका लिया, एक इसका।
हाँ।
यहाँ पे दहलान जो बनी हुई है सेम उतना ही चबूतरा।
हाँ।
दहलान में कितना लिया? ये वाला मंदिर नहीं लिया और ये वाला नहीं लिया, तो कितना मंदिर हो गया?
हम्म हम्म।
दो मंदिर का तो हमारा धाम दरवाजे का जो मंदिर है, जो धाम दरवाजे के ऊपर सेम उतना ही बड़ा मंदिर सेंटर वाला, और एक मंदिर ये नहीं लिया और एक ये, तो टोटल कितना मंदिर हो गया? ये चार मंदिर हो गया ना। मैं आपको दिखा देती हूँ, है ना, एक बारी दोबारा से देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
चार मंदिर। हम्म हम्म।
उस चीज को हम दोबारा से देखते हैं। हर चीज हमें पता होनी चाहिए ऊपर क्या है नीचे। ये देखो, यहाँ से मैं आई, तीन सीढ़ी ऊपर चढ़ी, तो यहाँ पे एक ये चबूतरा बन गया और ये हमारी दहलान है ना।
हाँ।
दहलान को हम दस मंदिर की दहलान भी बोल सकते हैं और चार मंदिर की भी बोल सकते हैं कि जब राजी का यहाँ पे जब जरूरत पड़ती है तो चार मंदिर की हो जाती है, जब ज्यादा सुंदर साथ बैठते हैं तो दस मंदिर की हो जाती है। तो ये चार मंदिर कैसे बने? ये धाम दरवाजा दो मंदिर का है, इतनी जगह, और एक एक मंदिर ये हटा लिया तो चार मंदिर का ये पूरा, यहीं से ही तीन सीढ़ी ऊपर सब चढ़ जाएँगे। हमारे ये मंदिर भी इस जमीन से तीन सीढ़ी ऊपर है। अब हमें यदि चौथे मंदिर में जाना है तो यहाँ से तीसरे मंदिर से तीन सीढ़ी नीचे उतरेंगे, यानी कि ये जो दरवाजा बना हुआ है, कल वीडियो दिखाई थी, उस दरवाजे के साथ तीन सीढ़ी नीचे उतरेंगे तो यहाँ पे हमारे अगले मंदिर में पहुँच जाएँगे। तो ये चीजें तीसरी भूम की, ठीक है। अभी हम कहाँ पे थे? चौथी भूम में पहुँच गए थे। प्रणाम जी। तो ये हम चौथी भूम में पहुँच गए। अब चौथी भूम में हम इस गली की बात कर रहे थे, इस गली में नीचे तीसरी भूम में ये, तो दूसरी भूम में क्या शोभा आती है? सेम ऐसी शोभा, जो शोभा दूसरी भूम में सेम चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं और आठवीं और नौवीं भूम, नौवीं भूम में। बाई चांस मैं कुछ कंफ्यूज हो रही हूँ तो उसको ठीक कर लेंगे। तो ऊपर तक सेम शोभा चलेगी। अब मैं यहाँ गली में खड़ी हूँ तो वैसे ही शोभा, सब दूसरी भूम की शोभा को याद करेंगे कि कैसे मैं यहाँ पे बाहर आ रही हूँ। दूसरी भूम में क्या फर्क है चौथी भूम में और दूसरी भूम की शोभा में? कोई सुंदर साथ सोच के बताओ कि यहाँ आगे वाली शोभा में दूसरी भूम में और ये चौथी भूम के इस झरोखे में क्या फर्क है।
क्या फर्क आया? सब दूसरी भूमि में नीचे अपनी चितवन वहां लेके चलें। इस शोभा में चौथी और दूसरी भूमि में यहाँ पे क्या फर्क आया? दूसरी भूमि को याद करो सब, नीचे।
प्रणाम जी आंटी।
प्रणाम जी बच्चे। हम्म,
आंटी दूसरी भोम में ये छज्जा पूरा नहीं आया है, ये तीसरी भोम से आठवीं भोम तक पड़ताल पूरी आई है।
यस यस
दूसरी भोम में आगे झरोखा आया है मिडिल में।
मीन्स, हाँ मीन्स दो बन जाते हैं, उसके पार्ट्स टू हो जाते हैं, है ना?
हाँ जी, दो पार्ट्स हो जाते हैं, चार चार मंदिर का दोनों साइड।
चार मंदिर के बड़े दो पार्ट हो जाते। यस, यही फर्क मुझे सुनना था।
हाँ जी।
बिल्कुल ठीक है बच्चे, बहुत अच्छे, प्रणाम जी। तो ये चौथी भूमि में बाकी शोभा सेम है, हमारा फर्क क्या आया?
प्रणाम जी।
ये चबूतरे दो थे, अब यहाँ पे सब तीसरी भूमि से सब बराबर एक ही भूमि ऐसे उठते जाएंगे, ऊपर हमारे झरोखे ऊपर होते जाएंगे सेम। अब मैं यहाँ 28 स्तंभ के चौक पे हूँ, सीढ़ियों वाले मंदिर से मैं इधर आई, मुख मेरा पूर्व की तरफ, 28 स्तंभ के चौक को पार किया, एक गली को पार किया, धाम दरवाजे वाले मंदिर के दरवाजे से मैं अंदर आई। तो धाम दरवाजे के मंदिर में मैंने क्या देखा? सामने दाएं बाएं उत्तर दक्षिण मुझे एक एक दरवाजा मध्य की दीवार में नजर आ रहा है जो दूसरे मंदिरों में जाता है, और सामने कितने दरवाजे नजर आ रहे हैं? सामने कितने दरवाजे होते हैं याद करो। सामने वाली दीवार पे क्या शोभा आई हुई है मंदिरों में, बता सकते हैं? म्यूट अनम्यूट कर दो। सामने वाली दीवार में कितने मंदिर आते हैं? यहाँ बने भी हुए हैं। अब यहाँ पे हमारे कितने मंदिर आएंगे, कितने दरवाजे, कितने जाली द्वार?
जी प्रणाम जी।
प्रणाम जी।
मध्य मध्य में तो दो दरवाजे आएंगे दाएं बाएं, और बीच में झरोखा आएगा, और साइडों में चार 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 मंदिर की शोभा आएगी उसके दाएं बाएं।
हम्म, झरोखा आएगा मधु भाभी यहाँ पे?
नहीं, झरोखा ये ऊपर सेकंड फ्लोर की बात कर रहे हो ना आप?
नहीं नहीं, चौथी भूमि में
हाँ अच्छा, चौथी भौम में झरोखा नहीं आएगा।
नहीं आएगा। ठीक है, हम यहाँ चौथी भूमि में पहुंच गए।
नहीं चौथी, हाँ सेकंड, हाँ हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी
फर्क जो बता रहे हैं ना, चेंज। दूसरी भूमि में जो झरोखा आया था वो दरवाजे के ऊपर, और चौथी भूमि में यहाँ पे हमारे छह जाली द्वार और दो, हाँ कोई बात नहीं, कोई बात नहीं।
हाँ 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 ऊपर आया था। नहीं हाँ मैंने समझा आप सेकंड फ्लोर का पूछ रहे हो। हम्म हम्म,
तो ये चौथी भूमि में हम पहुंच गए यहाँ पे। तो हमारा क्या शोभा आ रही है?
हम्म, हाँ जी।
वैसे ही ये दो दरवाजे देखो, मंदिरों में ये दो दरवाजे दिख रहे हैं ना, ऐसे ही दरवाजे और छह जाली द्वार। अब क्या करना है, सेम वैसी शोभा, दरवाजों में तीन सीढ़ी हमने क्या करना है, ऊपर चढ़ना है। ऊपर चढ़ के ही इन झरोखों में पहुँचेंगे। वीडियो देखी थी कल सब सुंदर साथ ने मॉडल जो बना हुआ था, उसमें तीन सीढ़ी ऊपर चढ़ के हम झरोखों के ऊपर आएँगे। अब सेम शोभा चलेगी जैसे दूसरी भूमि की थी, दरवाजों में तीन सीढ़ी ऊपर चढ़ के ही हम इस झरोखे पे पहुँचते हैं। ये हमारी सामने के झरोखों की शोभा, ये इस तरह से। कहो तो एक बार वीडियो दिखा देते हैं वो वाली, एक सेकंड मैं चालू कर देती हूँ कि मंदिर की शोभा यहाँ पे कैसे आई है उसको हम देखते हैं। ये हमारा एक मंदिर है बीच वाला, उसमें एक दरवाजा पीछे से जब हम आ रहे हैं, एक दरवाजा, और सामने अंदर चलेंगे तो वो देखो हमारे दो दरवाजे मेन, उसमें तीन सीढ़ी ऊपर चढ़ के हम झरोखे पे बाहर आ रहे हैं। छह जाली द्वार, ये दो बड़े दरवाजे, तीन सीढ़ी ऊपर चढ़ के झरोखे पे आ जाएँगे हम। तो हर मंदिर की ऐसी ही शोभा अब ऊपर ऐसी ही चलेगी, हमें तीन सीढ़ी चढ़ के ही ऊपर आना पड़ेगा बाहर वाले झरोखों में मंदिरों से। ये देखो, ये पूरी ऐसी शोभा, मैं झरोखे में हूँ तो दो दरवाजे, छह जाली द्वार, ये नजर आएगा। मेहराबें बनी हुई हैं इस तरह से। तो सब सुंदर साथ को ये बात समझ में आई। अब चलते हैं हम आगे।
यहाँ की शोभा सब समझ में आ गई, इस झरोखे तक कैसे पहुँचना है। अब यहाँ से बैक, यानी कि मुख कौन सी दिशा में हम यहाँ पे खड़े हैं, अपना मुख पश्चिम की तरफ। हम सब सखियाँ मिलके मंदिरों से वापस चल रहे हैं, तो इन दरवाजों से तीन सीढ़ी उतरना पड़ेगा कि चढ़ना पड़ेगा। पहले हम चढ़े थे तो दरवाजों से नीचे उतरो, मंदिरों की शोभा देखते हुए एक गली को पार करो, 28 थम की चौक को पार करना है, ये दो चबूतरों की शोभा को देखना है। अब हमें ये देखना है कि जो चौरस चौथी जो हमारी चौथी भूमि में निरत की हवेली कहाँ पे आती है, उस शोभा को पहले देखना है कि चार तीन चौरस हवेली पार करनी है तो चौथी जो चौरस हवेली होएगी वो हमारी नृत्य की हवेली होएगी। अब ये देखो, ये पहली चौरस हवेली यहाँ से मैंने कैसे पार करी, मन इन पूरब वाले दरवाजे से मैं गई तो एक थंबों की हार, दो गलियाँ, फिर तीन सीढ़ी ऊपर चढ़ेंगे तो ये चबूतरा, पूरब की दिशा से मैं चढ़ रही हूँ, पश्चिम की दिशा से उतर रही हूँ। ऐसे ही एक चौरस हवेली पार करनी है, बाहर निकलेंगे तो दो थंबों की हार, तीन गलियाँ और 24 मेहराबे, चार चबूतरे। हवेलियों के आमने सामने चबूतरों की शोभा को देखते हुए दूसरी चौरस हवेली की पूरब वाले दरवाजे से मैं अंदर गई। अंदर गई तो एक थंबों की हार, दो गलियाँ। इस तरह से पूरी तीन हवेलियाँ पार कर ली। इस तरह से भी जा सकते हैं और बाहर से भी जा सकते हैं। यहाँ से बाहर आ जाओ, इस गली से सीधा हाईवे पकड़ के हम पूरी ऐसे तीन हवेलियाँ पार कर लो। अब यहाँ पे हमने अपना मुख कहाँ करना है, दक्षिण की दिशा में, क्योंकि चौथी चौरस हवेली जो है वो नृत्य की हवेली है। तो यहाँ पे हम आए, यहाँ पे दक्षिण। अब अपना मुख हमने पूर्व की दिशा में करना है, तो यहाँ इस हवेली में चलना है। तो इस हवेली की कैसी शोभा है उसको हमने देखना है। ये देखो, ये तीसरी हवेली और ये चौथी चौरस हवेली। उसके बाद क्या आता है, एक सुंदर साथ बताएँगे। चार चौरस हवेली के बाद क्या शोभा शुरू हो जाती है। चार चौरस हवेलियों के बाद पूरे रंग महल में क्या शोभा शुरू हो जाती है। चार चौरस हवेली के बाद 201 हांस में क्या शोभा आती है।
कल्पना जी अनम्यूट कीजिए।
सुंदर सा जो जो कैमरा ऑन करके रखेगा वो सब फ्रंट में रहते हैं, तो कोशिश करो जिनको आंसर देना है सब फ्रंट में रहें। और सोनू, मुझे कुछ सुंदर साथ कह रहे थे कि हम हाथ खड़ा करते हैं तो हमारा नंबर नहीं आता, तो आप आगे पीछे करके सुंदर साथ को देख लें तो अच्छा रहेगा कि वो भी जवाब देना चाहते हैं, तो सबको मौका मिले। तो चार चौरस हवेली पार करते हैं तो क्या आता है आगे? कल्पना जी आपने अनम्यूट किया ना, अनम्यूट करो।
उषा जी आप कर लीजिए।
मुझे पता है आपको आता है, मैं देख रही हूँ, कोई बात नहीं। उषा दीदी आप करो। प्रणाम।
कालिंदी जी हुआ?
हाँ कालिंदी जी कर ले, कोई दिक्कत नहीं है।
प्रणाम जी।
प्रणाम जी बेटा।
चार गोल हवेलियों का फिरावा आ जाता है। चार चौरस के बाद चार गोल हवेलियों का फिरावा आता है, जो दूसरा फिरावा।
ऐसे कितने फिरावे, ऐसे कितने फिरावे?
हमारे नौ फिरावे हैं, चौरस गोल चौरस गोल करके चार चार, और फिर पंचमोहलों का फिरावा आ जाता
बिल्कुल ठीक। हमें ये हर जगह पे याद रखना है कि वो नौ फिरावे हर जगह पे चल रहे हैं।
है।
ठीक है, अब हम ये पहुँचे चौथी चौरस हवेली, नृत्य की हवेली। अब यहाँ की शोभा देखते हैं। मैं यहाँ पे पहुँच गई, अब क्या शोभा होती है। नृत्य की हवेली, यहाँ पे क्या स्पेशल अलग आया है कि यहाँ पे पूरब के पूरे हमारे मंदिर नहीं आए हैं। यहाँ पे पूरब की दहलान, ये मंदिर के ये दो थंब, पूरब की दहलान, कोई भी मंदिर नहीं आया यहाँ पे। तो ऐसी दहलान तीसरी भूमि में कितने मंदिर की आई है? ये पूरब की दलान हमें चौथी भूमि की समझ में आ रही है कि ये पूरे मंदिर नहीं आए। तो तीसरी भूमि में कितनी बड़ी दलान आई है यहाँ पे? वहाँ पे भी पूरे मंदिर नहीं आए क्या? कितनी दहलान आई है तीसरी भूमि में? हम चौथी भूमि को समझ रहे हैं, यहाँ पूरब की दहलान कहते हैं इसको, यहाँ कोई मंदिर नहीं आया। मैं एक तो आपको आंसर दूँगी, पीछे वाला क्वेश्चन पूछूँगी। ये मैंने बता दिया कि चौथी भूमि में यहाँ कोई मंदिर नहीं आए, तो आप सब मुझे बताओ कि तीसरी भूमि में कितनी बड़ी दलान आई है।
हाँ जी,
ये चौथी भूमि में तो ग्यारह मंदिर की आई है, जैसी पहली भूमि में आई है ना।
चौथी तीसरी भोम बोलो। हाँ हाँ,
हाँ जी। और तीसरी भूमि में वैसे तो एक एक मंदिर लिया है, चार मंदिर की है, और जब जरूरत होती है तो फिर वो पूरी दहलान हो जाती है, मंदिर नहीं होते।
अच्छा, आप दोबारा से बोलो दीदी, एक बारी दोबारा बोलो।
हाँ जी। ऐसे तो दो मंदिर का तो चौक है और एक एक मंदिर हमने साइड से ले लिया, चार मंदिर की हुई।
ओके।
और जब जरूरत होती है पूरी जगह की तो फिर मंदिर हट जाते हैं वहां से, दहलान हो जाती है पूरी।
हम्म, ठीक है, बिल्कुल सही बात। पूरी दस मंदिर की हो जाती है। और पहली भोम में?
पहली भूमि में ग्यारह मंदिर की दहलान आई है, वो दरवाजा नहीं है उसमें।
हम्म, और उत्तर और दक्षिण में?
और वो दस दस मंदिर की आई है, पश्चिम से उत्तर और पश्चिम से दक्षिण, आधी आधी आई है।
वो भी दस मंदिर की दलान आई।
हाँ जी, हाँ जी, दस मंदिर की आई दीदी। प्रणाम जी दीदी।
ठीक है, ये हमारी दहलानों का वर्णन। हमने तीसरी भूमि में भी दहलान देखी, पहली भूमि में भी दहलान देखी, तो अब ये चौथी भूमि में पूरब की दहलान, इसमें कोई भी मंदिर सामने नहीं आए। किरण दीदी कितने मंदिर होते हैं ये वाले? किरण दीदी हैं सामने हमारे इक्कीस मंदिर। किरण दीदी हैं? सोनू? एक,
हाँ जी।
इक्कीस इक्कीस मंदिर की
हाँ जी दीदी, इक्कीस मंदिर है ना दीदी?
जी।
ठीक है, इक्कीस मंदिर पूरे सामने।
इक्कीस हाँ इक्कीस इक्कीस के इक्कीस दो मंदिर है ना दो हारे।
अच्छा, हाँ जी, तो इक्कीस मंदिर यहाँ पे नहीं आए हैं। अब क्या शोभा आई है उसको हम देखते हैं एक बारी दूसरे नक्शे से अच्छे से। ये देखो, ये पूरब की दलान, यहाँ पे यानी थंब आ गए, कोई मंदिर नहीं आया। और ये कौन से कलर के हैं? अब यहाँ पे जो कंफ्यूजन होता है कि नीलवी के थंब यहाँ दिखाए हैं, लेकिन जवाहरदास महाराज जी ने यहाँ हरा लिखा है, तो हम किस हिसाब से समझेंगे? किरण दीदी आप ये समझा सकते हो तो ये थोड़ा सा उदाहरण देके कि हमें कैसे समझना है उस बात को आप थोड़ा समझा सकते हैं तो समझाइए कि ठीक।
जी जी हाँ जी हाँ जी।
हम्म।
हाँ जी सुंदर साहब जी।
हमें पहले तो हम वाणी के हिसाब से समझेंगे। वाणी हमें क्या कह रही है? वाणी कह रही है, एक चौपाई है, हरी दीवाल जो मंदिर सो सामी नेक है दूर, चारों तरफों अर्श ज्वेर, करे जंग नूर सो नूर। जो हरी दीवार है, ये जो चौथी हवेली है, इससे पहले एक तीसरी हवेली है। तीसरी हवेली के जो मंदिर है उनकी दीवार जो है वो कौन से रंग की है? हरे रंग की। ये छुपाई कह रही है हरी दीवार जो मंदिर, मतलब इसकी जो दीवार है वो हरे रंग की है। इसकी इसकी जो झाई है वो जो है चौथी हवेली के ये जो दहलान है इसके ऊपर पड़ती है, ठीक है ना। और एक बात हम यहाँ पर समझेंगे, मूल मिलावा के अंदर हमने चौसठ थंबों का वर्णन सुना। चौसठ थंबों में पूर्व दिशा में हम बीच के दो थंब कौन से देखते हैं, सुंदर साथ बताएँगे कौन से दो थंब है बीच के पूर्व दिशा में, सुंदर साथ ही बताएँगे हमें।
हाँ, कोई भी सुंदर साथ, हाँ बिल्कुल।
जो वाणी के हिसाब से बिल्कुल हमने सीखा है, मूल मिलावा में देखिए, कहीं भी देखिए, तो कौन से थंब है आप पूछिए इनसे।
हाँ जी सुंदर साथ जी सब बताएँगे कि सामने कौन से थंब आते हैं मूल मिलावे में।
हाँ जी सुषमा जी।
प्रणाम प्रणाम जी।
नाम जी।
पाँच के आए हैं।
बिल्कुल ठीक। और अगल बगल में कौन से थंब है?
आ, नीलवी के।
हाँ, अगर हम नीलवी का मतलब क्या है? नीला। पांच का अर्थ क्या बताया? हरा, है ना। तो यदि ये दोनों हम पांच का अर्थ नीला लगाएँगे तो दोनों थंब कौन से रंग के हो जाएँगे? हाँ जी सुंदर साथ जी, नीले हो जाएँगे ना।
बिल्कुल। हम्म।
पांच को भी नीला अगर कहते हैं तो नीले नीलवी के थंब तो अगल बगल में है, तो फिर दोनों थंब कैसे हो जाएँगे? नीले रंग के। इसलिए वाणी की हमें वाणी को देखना है, प्राथमिकता देनी है। जो हमें वाणी कह रही है हमें उसी बात को ही मानना है। इसलिए ये थंब कौन से रंग के माने जाएँगे? पांच के, यानी हरे रंग।
हरे रंग के।
ठीक है,
ठीक है दीदी। वैसे जो सुंदर साथ को जैसे दिल गवाही दे, हम लोग सुंदर साथ सहूर करके बस वाणी से समझा सकते हैं, बाकी जैसा कोई इसमें बाउंडेशन नहीं है, सब तरह के कलर हो सकते हैं जैसे जिसका दिल करे, लेकिन वाणी के हिसाब से समझाना बहुत जरूरी है। तो अभी हम वाणी की इसकी चौपाइयां भी देखेंगे। तो ये हमारे हरे थंब, ये पूरे, यानी कि ये तो मंदिरों के थंब हो गए, फिर एक थंबों की हार दो गलियां, और फिर क्या आता है सबसे सेंटर में कमर भर ऊंचा चबूतरा, चबूतरे पे थंब, ये भी हमारे उसी कलर के यहाँ पे।
अब चलते हैं कौन सी दिशा में? उत्तर की दिशा में। उत्तर की दिशा में मंदिर पूरे आए हैं, पश्चिम की दिशा में मंदिर पूरे आए हैं और दक्षिण की दिशा में मंदिर सब आए, कोई दहलान और नहीं है। बस क्या फर्क है यहाँ पे, जो मंदिर है वो पीले कलर के और थंब भी आगे पीले रंग के, यानी कि पुखराज के यहाँ पे, और पीछे हमारे हीरा सफेद रंग के मंदिर और सारे थंब भी हमारे, जो एक थंबों के हार दो गलियां और ये चबूतरे के थंब सब सफेद कलर के। और उसके बाद दक्षिण की दिशा में सब माणिक लाल रंग के मंदिर और ये थंबों की हार भी लाल, दोनों थंबों की हार एक चबूतरे पर। अब सेंटर में सिंहासन यहाँ पे और राज्य महाराज का मुख पूर्व की दिशा में, और हम सब सखियां यानी कि मैं ही नवरंग बाई हूँ, उसमें कोई हम ये ना सोचें कि वही जुत की सखियां होती हैं, हम मैं ही नवरंग बाई बनती हूँ, मैं ही लाडबाई बनती हूँ, मैं ही हरकबाई, सब हम सब मिल के सब सेवा करते हैं, कोई भी अलग वहां पे है ही नहीं है, सब एक समान एक दिली सबकी। तो मैं ही यहाँ पे नवरंग बाई बनती हूँ, मैं ही यहाँ पे वाद्य यंत्र बजाती हूँ सब। तो मेरा मुख पश्चिम की दिशा में, तो यहाँ पे नवरंग बाई का सिंगार, नवरंग बाई की नृत्य होती है। और तीसरी भोम में क्या होता है नवरंग बाई का, कोई सुंदर साथ बताएंगे क्या फर्क है तीसरी भोम में नवरंग बाई, यानी कि हम वहां क्या करते हैं और यहाँ क्या होता है। यदि किसी सुंदर साथ को पता है तो ठीक है, नहीं तो हम बताएंगे कि यहाँ पे क्या फर्क है नवरंग बाई के यहाँ पे क्या होता है और तीसरी भोम में वहां नौ बजे वो क्या होती है लीला। किसी सुंदर साथ को।
प्रणाम जी प्रणाम जी प्रणाम जी हाँ जी।
हाँ जी प्रणाम जी, प्रणाम जी
वहाँ नवरंग बाई जी मधुर गायन करती हैं, मधुर गायन का वो होती शोभा लीला होती है
तीसरी भोम में। और यहाँ पे, और यहाँ पे नृत्य की लीला, बिल्कुल यही फर्क है।
तीसरी भूमि में। हाँ जी, नृत्य की लीला, नृत्य की लीला। हाँ जी,
चौथी भोम नृत्य और तीसरी भोम में हम सब वाद्य यंत्र बजाते हैं सुंदर आलापों की द्वारा, वहां पे राजी के साथ वो लीला होती है।
हाँ, वाद्य यंत्र
तो यहाँ पे नृत्य, चौथी भोम नृत्य की हवेली, ये शोभा।
प्रणाम जी।
और यहाँ पे हमारे नवरंग बाई का जो सिंगार है उस शोभा को हम सुनते हैं। नवरंग बाई का सिंगार कौन सुंदर साथ बताएंगे अच्छे से, जिनको अच्छे से आता है नवरंग बाई ने क्या क्या श्रृंगार पहना हुआ है नवरंग बाई का, किसी सुंदर साथ को आता है तो वो भी सुंदर साथ बोले, क्योंकि जरूरी नहीं है कि मैं ही सब बोलूं, हम सब मिल के सुंदर साथ, किसी को भी अच्छे से आता है तो हम बात कर सकते हैं, अच्छे से बता सकते हैं।
प्रणाम जी।
प्रणाम जी।
नवरंग बाई ने अ, नृत्य करते समय नवरंग बाई की हरे रंग की इजार है और पाँच पटे की चरनिया है और श्याम रंग की साड़ी है और आमरस की कंचुकी है।
कंचुकी, बिल्कुल सही है। तो नवरंग बाई का क्या श्रृंगार हुआ? पाँच पटे की चरनिया। क्या मतलब है? चरनिया मीन्स लहंगा, पाँच पट्टियाँ, यानी कि उसमें फाइव कलियाँ, जैसे होते हैं ना एक कलीदार होते हैं, जैसे हमारे सूट भी कलीदार हम बड़े घेर वाले बनाते हैं ना, तो वो पाँच पटे के पाँच कलियों वाला लहंगा और हरे रंग की इजार, यानी कि उनकी चूड़ीदार जो पजामी है हरे रंग की, और श्याम रंग की साड़ी, हमारी श्याम रंग की सुंदर साड़ी है, और आम रस की कंचुकी, आम रस मीन्स येलो कलर की हमारी कंचुकी। तो ये नवरंग बाई का श्रृंगार यहाँ पे नृत्य होती है। अभी ये सब सारी लीला अभी एक सुंदर साथ बताएँगे तीसरी भोम तक की, कि और चौथी भोम में हम कैसे आते हैं, चौथी पांचवी का बाद में एक सुंदर साथ करेंगे। तो हमारे साथ एक सुंदर साथ है जलंधर के, क्या नाम है, लवली, उनको अनम्यूट करो। तो तीसरी की लीला वो वर्णन करेंगे पूरी।
प्रणाम जी सुंदर साथ जी।
हाँ जी, एक सेकेंड लवली, मैं नक्शा वो वाला डालती हूँ।
हाँ जी, आवाज आ रही है दीदी?
हाँ जी बिल्कुल आ रही, एक सेकेंड बस मैं तीसरी भूमि का नक्शा डाल लूँ। हाँ आप शुरू करो।
हाँ जी दीदी, तीसरी भूमि की पड़साल से सीढ़ियों वाले मंदिर से।
ओके, सीढ़ी वाले मंदिर से चलते हैं हम यहाँ से, ठीक है, ये वाला नक्शा ठीक है?
हाँ
हाँ जी।
हाँ जी सुंदर साथ जी, हम तीसरी भूमि में सीढ़ियों वाले मंदिर पे खड़े हैं। सीढ़ियों वाले मंदिर से हम अपना मुख दक्षिण की तरफ करके पहली चौरस हवेली की गली में से होते हुए फिर अपना मुख पूरब की तरफ करके दरवाजे को पार किया। दरवाजे पे दो चबूतरों की शोभा आई है, जिसपे दस मेहराबों की शोभा आई है। उसके बाद एक गली को पार करके 28 थम के चौक में से होते हुए, जहाँ सुंदर साथ जी नीचे पहली भूमि में धाम दरवाजे के आगे एक गली आई है, ठीक उसी जगह पे तीसरी भूमि में 28 थम के चौक के बाद चबूतरा आया है, जो तीन सीढ़ी ऊपर चढ़ के आया है। इस ये चबूतरा चार मंदिर का लंबा और एक मंदिर का चौड़ा है और इस चबूतरे पर बाल भोग आरोपते हैं राजी श्यामा जी और सखियां सुबह का नाश्ता। और उस पे उनकी बैठक ऐसी होती है कि चबूतरे पे राजी का मुख उत्तर की तरफ और श्यामा जी का मुख दक्षिण की तरफ होता है।
उसके बाद चबूतरे के आगे सेम लेवल पे दहलान आई है, जो धाम दरवाजे के बिल्कुल ऊपर आई है। दो मंदिर का धाम दरवाजा और साइड पे जो चार चार मंदिर आए थे उसमें से एक एक मंदिर लेके चार मंदिर की चौड़ी और एक मंदिर की लंबी दहलान हो जाती है। इस दहलान में अगर जो तीन तीन मंदिर अगर हम चाहें तो ये मंदिर हट जाते हैं और लंबी चौड़ी दहलान बन जाती है। इसी में दूसरा मंदिर जो है दक्षिण साइड में, वो नीलो ना पीलो रंग का मंदिर है, जहाँ राज श्यामा जी दोपहर के भोजन के बाद विश्राम करते हैं। ये चार मंदिर की दहलान के आगे पूरे दस मंदिर की चौड़ी और दो मंदिर की लंबी पड़साल आती है। सुंदर साथ जी, जब सुबह राजी, श्यामा जी और सखियाँ रंग परवाली मंदिर पांचवी भूम से यहाँ पे सुबह छह बजे आते हैं तो सबसे पहले इस पड़साल में आकर इन मेहराबों में खड़े होते हैं और सभी वनों, पशु पक्षियों, पेड़ पौधों को अपनी अमीरस नजर से सींचते हैं और सभी राजी का दीदार पाकर तृप्त हो जाते हैं। फिर बाल भोग उस चबूतरे पर होता है और उसके बाद दहलान में राजी का श्रृंगार होता है। यहाँ पे राजी का मुख पूर्व की तरफ होता है और दूसरी मंदिरों की जो हार है छह हजार मंदिरों की, अट्ठाईस स्तंभ के चौक के दक्षिण साइड में पहला मंदिर आसमानी रंग का है, जिसमें श्यामा जी का श्रृंगार होता है। श्यामा जी का मुख भी पूर्व की तरफ होता है। राजी अपनी तिरछी नजर,
पूर्व की तरफ एक बारी, एक बारी है ना लवली, मैं डिस्टर्ब कर रही हूँ।
हाँ जी,
पूर्व की तरफ राज्य का मुख, यहाँ राज्य बैठे हैं तो राज्य का मुख किधर होएगा?
हाँ जी,
राज्य का श्रृंगार चल रहा है।
ओके, दक्षिण की तरफ।
हाँ, मतलब राज्य श्यामा जी एक दूसरे को निगाहों से देखते हैं, पूर्व इधर हो जाता है।
हम्म, देख निहारते हैं। हाँ जी, तिरछी नजर से निहारते हैं।
कोई बात नहीं बेटा, हाँ सुंदर साथ को कंफ्यूज ना हो जाए, कोई बात नहीं।
और आ, वस्त्रों का श्रृंगार तो रंग पर वाली मंदिर पांचवी भूमि में होता है और आभूषणों का श्रृंगार यहाँ तीसरी भूमि में होता है। जब राज्य का श्रृंगार हो जाता है तो चार सखियां राज्य को लेकर आती हैं और आसमानी रंग के मंदिर से चार सखियां श्यामा जी को लेकर आती हैं। राज्य चबूतरे से एक सीढ़ी नीचे उतरते हैं और श्यामा जी एक सीढ़ी ऊपर चढ़ते हैं और बीच वाली सीढ़ी में दोनों का मिलन होता है। श्यामा जी राज्य के गले में वरमाला पहनाती हैं और राज्य श्यामा जी के गले में हार और मांग में सिंदूर भरते हैं और सभी सखियों की मांग में सिंदूर अपने आप भर जाता है क्योंकि वहां एक तिली की लीला है। उसके बाद पटसाल में, हाँ जी, पटसाल की
हाँ जी, हाँ जी। हम्म।
फिर पटसाल में दक्षिण दिशा में कठेड़े के साथ लगता हुआ सिंहासन आया है। सिंहासन पर राजी श्यामा जी विराजमान होते हैं और उनका मुख पश्चिम की तरफ होता है। वहां पर राजभोग दोपहर का खाना यहीं पर आरोगते हैं। वहां पर बैठक ऐसी होती है कि राजी का मुख पश्चिम की तरफ और श्यामा जी उठकर राजी के सामने आ जाते हैं और उनका मुख पूरब की तरफ होता है। बालभोग के राज, राजभोग के बाद फिर नीलो ना पीलो मंदिर, वहाँ पे विश्राम करने के लिए राज़ी श्यामा जी जाते हैं और सब सखियाँ रसोई की हवेली में दहलानों में भोजन रोकती हैं। और उसके बाद सखियाँ टोले टोले, कोई फूल बाग, कोई नूर बाग, कोई लाल चबूतरा, टोले टोले बनाकर जाती हैं और वहाँ पर अपने माशूक की प्रेम भरी बातें करती हैं। सुंदर साथ जी, सबसे ज़्यादा टाइम हम तीसरी भूमि की पटसाल में बिताते हैं। सुबह छह बजे से लेकर दोपहर के तीन बजे तक, नौ घंटे अर्थात तीन पहर हम यहीं पे रहते हैं। प्रणाम जी सुंदर साथ
प्रणाम जी, प्रणाम जी। तो ये हमारी तीसरी भूम की लीला का वर्णन, जो जो एक सुंदर साथ ने कल सबने बोला कि भाई ये थोड़ा सा एक लीला का वर्णन करें, तो ये सुंदर साथ के भाव बहुत अच्छे से हमें समझ में आ गया कि हमने क्या-क्या यहाँ इन चबूतरों पे करते हैं। तो अब चौथी भूम में हमने क्या देखा वो देखते हैं। चौथी भूम का रिवाइज करके फिर हम पांचवी भूम की शोभा में ले चलेंगे सुंदर साथ को। ये चौथी भूम निरत की हवेली, चौथी चौरस हवेली, वो हम कैसे पहुँचे थे? रसोई की हवेली से हमने सीढ़ियों के मंदिर से दक्षिण की तरफ बाहर आके फिर हमने अपना मुख, यदि मैं सीढ़ियों के मंदिर में हूं तो हवेली के अंदर में ही हूं, मतलब कि अंदर आई तो हवेली के अंदर, फिर अपना मुख पूरब की तरफ करके चार चौरस हवेली, तीन चौरस हवेली को पार करके चौथी चौरस हवेली नृत्य की हवेली। अभी अभी इसमें हमने देखा कि पूरब की दहलान ये हरे रंग की और ये पूरी, यानी कि हमें ये चार थंब क्यों दिख रहे हैं, दो तो मंदिर के हो गए और बीच वाला एक थंबों की हार, दो गलियाँ और एक चबूतरे पर। और पश्चिम में हमारे सफेद रंग के मंदिर और पूरे थंबों की हार सफेद, और दक्षिण में लाल रंग के मंदिर और लाल रंग के ही थंब, और उत्तर में हमारे पीले कलर के मंदिर। तो इस तरह से ये नृत्य की हवेली, राजी श्यामा जी बैठे हैं और ये नृत्य की। अब एक दो चौपाइयां हम इसकी देखते हैं चौथी भूम की, तीसरी भूम है वाणी की चौपाई से। श्री कुलजम स्वरूप परिक्रमा प्रकरण नंबर 31 चौपाई नंबर 50। ए ठोर है निरत की सो केता कहूँ मजकूर, चारों तरफों ऊपर तले कहूँ मावत नहीं जहूर।
इस चौथी हवेली में नृत्य की लीला होती है, जिसके आनंद का मैं कहाँ तक वर्णन करूँ। इस हवेली में ऊपर नीचे चारों ओर नृत्य का ही अखंड रस फैला हुआ दिखाई देता है। श्री रा, राज श्यामा जी बीच में बैठक सिंहासन, रूहे बारह हजार को हक देत सुख सबन। नृत्य की लीला के समय श्री राज श्यामा जी चबूतरे के मध्य में सिंहासन के ऊपर विराजमान होते हैं। वे नृत्य लीला के माध्यम से सभी सखियों को अपने हृदय की अमृत धारा में डुबो देते हैं। तो वहाँ ये लीला हमारी नृत्य की हवेली की होती है। एक और चौपाई पढ़ेंगे, चौपाई नंबर 54, प्रकरण नंबर 31। पाँव झंझर घूंगर बोल ही, झांझर घूंगर बोल ही, कांबी कड़लो बाजत, याही तरह अनवट बिछुआ संग लिए गाजत। नवरंग बाई जी के पैरों में झांझरी, घूंघरी, कांबी और कड़ला की अति मधुर ध्वनि बजती रहती है। उनके साथ अनवट एवं बिछुआ भी बहुत ही मोहक स्वर में बजते हैं। जिन विध पाओ चलावही सोई भूखन बोलत, जो बजावे झांझरी तो घूंघरी कोई नया चलत। नवरंग बाई पैरों के किसी भी आभूषण को बजाने के लिए इस प्रकार से अपना पांव चलाती हैं कि वो केवल वही भूषण बजता है। यदि वो मात्र झांझरी को बजाना चाहती हैं तो पांव चलाने पर केवल झांझरी ही बोलती है। उस समय कोई भी घुंघरी या अन्य आभूषण से आवाज नहीं आती। मतलब वो इतनी कला से नृत्य होता है कि एक झांझरी को चलाना चाहती हैं तो सिर्फ झांझरी ही बजती है, घुंघरी में आवाज नहीं आती, और यदि सब चाहती हैं तो सब ही बजती हैं। तो ये वाणी के हिसाब से परिक्रमा ग्रंथ की चौथी भोम की नृत्य की हवेली की चौपाइयाँ। अब हम चलते हैं यहाँ से चौथी भोम से पांचवी भोम हमें कैसे चलना है, बस थोड़ा सा वहां तक करना है। उसके बाद हम हमें ये पता चलेगा कि पांचवी भोम की शोभा हमारी कैसे आई है। पांचवी भोम शयन के मंदिर, पांचवी भोम शयन की लीला। एक सेकेंड, इसकी अब हमें पांचवी भोम में सबसे पहले ये देखना है कि पांचवी भोम के अंदर जो रंग परवाली मंदिर है उसकी शोभा कैसी आई है, उस शोभा को देखना है।
अब एक सुंदर साथ बताएँगे कि हमें ये सब क्या नजर आ रहा है और ये सेंटर में क्या है। ये शोभा हम सुंदर साथ ने समझी है, शब्दों में दूसरा सुंदर साथ बोलेंगे कि क्या शोभा हमने ये समझी, ये ये सेंटर में क्या है, कैसे हमने समझा था, ये सुंदर साथ बताएँगे।
ज्योत्सना जी अनम्यूट कीजिए।
प्रणाम जी।
प्रणाम जी। प्रणाम जी।
सबसे पहले हम अट्ठाईस स्तंभ के चौक में खड़े हैं, तो हमें नौ फिरावा पार करना पड़ेगा।
हाँ, मतलब ये चीज क्या है?
ये ये पिछला है, इसमें तो ये चौरस और गोल हवेली नहीं तो गोल चौरस तो सभी चौरस ही हवेलियां बताई है, वो मुझे नहीं मालूम। वैसे तो चौरस और गोल हवेलियां, फिर पंचमहल आते हैं, या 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 पंचमहल।
हाँ जी, हाँ जी, आ जाएगा, हाँ ठीक है, आप सही बोल रहे हो, हाँ आपको आता है ये, हाँ ठीक है,
<laughs> ये पंचमहल की चार लाइन है और उसके बाद बगीचे की हार है और उसके बाद नौ चौक आते हैं और नौ चौक के चारों कोनों में बड़े बड़े चाहे बच्चे हैं वो पाइप है, पानी के स्तून है और बीच में नौ चौक है।
बिल्कुल ठीक है,
उसमें बीच वाला जो चौक है उसमें बारह हजार मंदिर है, उसमें बीच वाला जो सेंटर मंदिर है वो रंग पर वाली मंदिर है।
हाँ ठीक है, हाँ बस यही पूछना था कि ये याद है हम सुंदर साथ को नो चौक। अब हमें ये देखना है, ये पहली भोम में भी ये शोभा थी, दूसरी भोम में भी, तीसरी में, चौथी में। हमने यहाँ तक की शोभा देखी। ऐसी शोभा पूरी ऊपर तक जाएगी, यानी कि पूरी नौ भोम तक जानी है। तो रंग पर वाली जो मंदिर है वो पांचवी भोम में है, लेकिन जो ये नौ चौक हैं ये वाले जो सेंटर वाले, ये सभी मंदिर में है। क्यों किरण दीदी, जो सेंटर वाला रंग पर वाली जो मंदिर है वो सिर्फ पांचवी भोम में है ना, कि सभी भोम में वो रंग पर वाली मंदिर होता है?
नहीं, नौ चौक है रंग पर वाली मंदिर तो सिर्फ पांचवी भूमि में।
सिर्फ पांचवी भोम। हाँ जी, मुझे लगा कि शायद मैं ठीक बोलूं। ठीक है, ये जो नौ चौक है ये नीचे से सभी भोम में आएँगे। तो अब हमें पहुँचना कैसे है, सब सुंदर साथ को ये रास्ता ये पता होना चाहिए। अब मान लो चौथी भोम में, अब यहाँ से देखो ये चार चौरस हवेली है, पहली, दूसरी, तीसरी और ये चौथी चौरस हवेली। ये कौन सी थी? नृत्य की हवेली।
अब हमें पीछे हम बैक में चले थे यहाँ सीढ़ियों के मंदिर तक आने के लिए, तो वो पहली चौरस हवेली के सीढ़ियों वाले मंदिर में हम आ गए। अब चौथी भूम के लिफ्ट में पहुँचे, बटन दबाया पाँच का, फिफ्थ फ्लोर पे जाना है हमने, तो लिफ्ट पे हम ऊपर पहुँच गए। अब मुझे कहाँ पहुँचना है? सेंटर में। ये हमारा यहाँ पे रंग पर वाली मंदिर है, तो यहाँ सेंटर में पहुँचना है। तो मैं लिफ्ट से अंदर निकलूँगी कि बाहर? क्या इजी रहेगा रास्ता? मैं बाहर निकल जाऊँगी, ठीक है, हम बाहर निकल जाएँगे, ठीक है।
बारिश।
यहाँ से बाहर निकलते हैं तो हमें दिखेगा यहाँ पे दो थंबों की हार, तीन गलियाँ। सबको याद है, हवेली से बाहर निकलते हैं तो दो थंबों की हार, तीन गलियाँ। हवेली के अंदर होते हैं तो एक थंबों की हार, दो गलियाँ। तो हम यहाँ पे पहुँच गए। अब क्या है, हमें रास्ता लंबा दिख रहा है, तो वहाँ तो रूह की चाल होती है और यहाँ सब थंब है, थंबों के अंदर हमारे हाथी घोड़े सब कुछ चेतन है। तो अपनी सवारी ले लेनी है। बहुत सुंदर रथ मिलेंगे हमें बैठने के लिए, क्योंकि सब सुंदर साथ को एक साथ चलना है, तो सब रथ पे भी बैठ के चल सकते हैं। तो बीच में बैठ जाओ, बस सब सीधा चलते चलो, सीधा बीच में से हाईवे पे चलना है हमने। ये पूरी छत्तीस हवेलियाँ पार कर लेनी है पूरी यहाँ। तो हम कहाँ पहुँच जाएँगे? अपने शयन के मंदिरों में। यहाँ पे ये पहली भूमि में भी है, दूसरी में भी है, तीसरी में भी, चौथी में और पांचवी में कुछ स्पेशल है, वो रंग पर वाली मंदिर है, वो मध्य के चौक में सबसे सेंटर में होता है। तो ये शोभा हम कल देखेंगे। अभी हम लाल जुगलदास महाराज जी के व्रत का आनंद लेंगे सब सुंदर सा। ये अभी बस वो रास्ता हमें पता चल गया, बाकी ये शोभा धीरे धीरे हम समझेंगे इसकी गहराइयों में। अब हमने तीन हरफ में क्या क्या देखा। एक तो मैं सुहागिन का दावा, ठीक है। दूसरे हरफ में क्या देखा कि हमारे को इश्क आना, इश्क होना चाहिए, राजी से इश्क की लगन। और तीसरा कि राजी को जिद से पकड़ना है, अपनी जिद होनी चाहिए। जैसे होता है ना जिद कि मैं सिर्फ राजी क्यों, राजी को छोड़ना नहीं है। तो उन्होंने उदाहरण देके ये बताया है, जैसे मजनू खुदा से कहता है, जैसे मजनू खुदा से कहता है, एक सेकेंड, कि मुझे अपना आशिक बनाना चाहती है तो तू लैला क्यों ना हुआ, यानी बना, क्यों नहीं लैला बना। जैसे शशि अपनी माँ से कहती है कि अरे ओ मेरी दीवानी माँ, तू मुझे पुन्नू के बदले शाह और शहंशाह के साथ घर बसाने को कह रही हो, मैंने तो अपने पुन्नू माशिक माशूक पर तो रब को भी निछावर किया है। सिवाय पुन्नू के मुझको रब से भी काम नहीं। मतलब यहाँ के आशुक माशूक का राज़ी उदाहरण दे रहे हैं कि वो कितनी उनकी पक्की लगन थी। और जैसे बिहारिन दास हरि को कहती है कि हरिदास की सूरत बिना मैं आपसे मिलाप नहीं कर सकता। हो श्री कृष्ण प्यारे मेरे, जो तू मुझे मिलना चाहता है तो हरिदास के रूप में घर में आओ। मतलब उन्होंने कृष्ण जी को भी यही कह दिया कि यदि मुझसे मिलना है तो हरिदास के रूप में आओ। इसी प्रकार एक पतिव्रता स्त्री की रीत है कि वह अपने पति के सिवा और किसी को नहीं देखती। उसकी जिद देखकर भगवान खुद उसके पास चलकर आए और उस पतिव्रता स्त्री से मिले। तब वह प्रति पतिव्रता स्त्री उल्टी खड़ी हो गई और भगवान से बोली, जो तुम मुझे गले लगाकर भेंटना चाहते हो तो मेरे उसी पति के रूप में आओ, तो ही मैं तुमको मेरे अंग को छूने दूँगी। उदाहरण दिया उन्होंने। सो हे सुहागिन, फिर हमें राजीव महाराज कह रहे हैं, अपने माशूक की ऐसी जिद पकड़नी चाहिए, तब वह माशूक तुम्हारे बस में होगा और इसी जिद से माशूक तेरे वश हो जाएगा। इसीलिए हे सुहागिन, माया के सभी सुखों को छोड़ना, परंतु माशूक हक की जिद ना छोड़ना। जिनको भी माशूक मिला है उसको जिद से मिला होएगा, और जिनको आगे मिलेगा बिना एक जिद से ना मिलेगा ना आगे मिलेगा। मतलब जिद से पकड़ना है राजी को, बाकी सबको छोड़ देना। तो सुंदर साथ जी, ये हमारे तीन हरफ अच्छे से ये हम हुए। चौथा हरफ हम सोमवार को पढ़ेंगे पूरा। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की।